नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का Vishwas Farm के यूट्यूब चैनल पे। आज हम तरबूज की खेती का दूसरा वीडियो लेकर आए हैं। पहला वीडियो में पौधे उगने तक की जानकारी दी गई थी आप सबको। <coughs> खेतों की तैयारी कैसे करना है और क्या क्या हमको उसमें करना है उसके बारे में जानकारी पहले वीडियो में दिया जा चुका है। मेरा <coughs> तबीयत आज थोड़ा सा ख़राब है, फिर भी वीडियो रिकॉर्डिंग करना ज़रूरी था इसलिए मैं कर रहा हूँ। और इस वीडियो में आगे पूरी जानकारी हम देखेंगे कि तरबूज के फल आने तक का क्या क्या प्रोसेस हम उसके बीच में करना रहेगा। तो किसान भाइयों से निवेदन है कि जिन्होंने पहला वीडियो नहीं देखा होगा डिस्क्रिप्शन में जाके देख लें। और आइए आगे हम काम की बात करते हैं। <coughs> तो यहाँ पे जो तरबूज आप देख रहे हैं पौधा, तो शुरुआत में जो पौधा निकलता है उसके बाद में हमको उसमें ये दवाई डालनी रहती है फंगिसाइड, कार, कार्बनडाजिम बारह प्रतिशत और मेनकोजेब चौंसठ प्रतिशत और कार्मेल के नाम से आता है ये। और एक दवाई और रहती है इसके साथ जो है आपको टाटा मीटा डालना है, जो कि इमिडाक्लोप्राइड सत्रह दशमलव आठ प्रतिशत होता है। इसको कब डालना है, जैसे कि पौधा जैसे शुरुआत में ग्रो करता है तो उसमें लाल कीड़े लग जाते हैं, उसके पत्तों को चर जाते हैं। तो लाल कीड़ों के लिए और पत्तों में सड़न ना हो, पौधे सड़ ना जाए, डंपिंग ऑफ होने लगता है पौधे। ये समस्या अक्सर किसान इस समस्या से परेशान होते हैं कि तरबूज के पौधों में जो है वो सड़ने लगते हैं और उस पत्तियों को जो है लाल कीड़े खा जाते हैं। तो <coughs> उसी के लिए ये दवाई आपको डालनी होगी। उसके बाद पानी ज़रूरत के अनुसार जैसे ही खेत सूख जाएगा, आपको उंगली से उसको खोद के थोड़ा सा देखना है कि एक इंच दो इंच नीचे तक अगर सूख जा रहा है तब आपको खेतों में पानी का सिंचाई कर देना है। किसान भाई पूछते हैं कि कब करना चाहिए कि सिंचाई, तो जो स्टार्टिंग पौधे होते हैं उस समय आपको जैसे लगे कि खेत को अभी पौधों को पानी की ज़रूरत है तो आप सिंचाई कर सकते हैं। <coughs> तो यहाँ पे सिंचाई आप हो रहा है, देख रहे हैं पूरे खेत में जो नालियाँ हमने बनाई थी उसी में जा रहा है पानी। इस तरह से आपको पूरा सिंचाई कर देना है। तो ये कितने दिन के, दस पंद्रह दिन के अंतराल में पानी का सिंचाई होता है। तो कुछ दिनों के बाद में जो पौधों में जो घास आ जाएंगे, पौधे ग्रो करेंगे उसके साथ साथ घास भी आ जाएंगे। अब हमको घास को निकालना है। <coughs> जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं हम लेबर्स के, लेबर लगाए हैं, घास निकाल रहे हैं लोग। तो ये पौधा जो है तीस जनवरी का है। एक जनवरी को हमने इसका बुआई किया था खेतों में, तो तीस जनवरी है। तीस दिन के बाद ये पौधे इतने बड़े हो गए हैं और इसमें घास आ गए हैं, तो उसको निकालना जो बहुत ज़रूरी है। खरपतवार नहीं रहना चाहिए खेत में, ये बहुत आवश्यक है इसको निकालना। तो जैसे भी आपको सुविधा बने खेतों से खरपतवार निकाल देना है। वीडियो में जैसा आप देख रहे हैं इस तरह से आप कर सकते हैं। हम लोग यहाँ पे पावड़े की सहायता से दोनों तरफ से मिट्टी को खींच ले रहे हैं ताकि घास भी उसके साथ चला जाए। इसको थोड़ा सा देख लीजिए, आपको अच्छे से समझ आएगा कैसे करना है। जो किसान भाई पहली बार तरबूज की खेती करने जाएंगे, करना चाहेंगे, उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है वीडियो, और जो कर रहे हैं उनके काम भी आ सकता है। अब जो है घास घास तो रहना ही नहीं चाहिए, पौधों के आसपास के घास को निकालना है हमको। पौधे देख ले हैं आपको, अगर घास रहेगा तो इसी में उड़ने वाले कीड़े मक्खी ये सब आके इसमें छुपेंगे, तो घास को निकाल देना है। तो जब हमको यहाँ पे पौधे से थोड़ा दूरी से ही लेबर से आप घास निकालने के लिए बोलिए, क्योंकि अगर बड़े फावड़े का थोड़ा चोट लगेगा पौधे को तो पौधा नुकसान हो सकता है। इसलिए थोड़ा जगह पे थोड़ा दूरी दूरी से ही पौधे से मिट्टी को हम खिंचवा रहे हैं यहाँ पे। ये काम हो जाने के बाद में दोनों तरफ कोड़ाई करना है पौधे के। एक खुरपी ले लेना है, हमने यहाँ पे चार इंच चौड़ा खुरपी लिया है और उसको मिट्टी को अच्छे से ढीला कर दिया है। यहाँ पे आप अभी देखेंगे, मैं इसको दिखाने का कोशिश करता हूँ थोड़ा। इसमें चार पांच लेबर लगे हैं मेरे बड़े भैया। जो ना, नाजुक काम है वो लोग हम लोग घर के लोग करते हैं, जैसे कि पौधे के दोनों तरफ का कोड़ाई करना, पौधे को नुकसान ना हो, अपने अंदाज़ा से है बहुत अच्छे से इसको कोड़ाई करना है। देखें मेरे भाई कर रहे हैं यहाँ पे। तो ये दोनों तरफ जो कोड़ाई रहता है ये बहुत अच्छा से होना चाहिए कि जो पौधे का जड़ है, नए पौधे का अभी छोटा पौधा है, उसका जड़ के विकास के लिए यह बहुत लाभदायक होता है इस तरह का कोड़ाई। तो जय जो नया लेबर है आप उनसे ना कराइए, क्योंकि वो पौधों को काट सकते हैं, इसलिए वो सब नाजुक कामों को खुद करना सही रहता है।
तो तीस दिनों के बाद घास निकालना है खेतों में और खेतों की कोड़ाई कर देनी है। ये सब काम आपको करना है। वीडियो थोड़ा लंबा खींच रहा है, लेकिन क्या किया जाएगा, लंबा समय सारी चीज़ें एक साथ बताने के लिए थोड़ा लंबा तो जाएगा वीडियो। अब देखिए पौधे का जो वृद्धि है, ये ये जो वीडियो है दो फरवरी का है, यहाँ पे देख रहे हैं। तो ये करीबन तैंतीस दिन के पौधे हैं। तैंतीस दिन के बाद इस इस तरह के ग्रोथ में आ गए हैं पौधे। हमको देखते रहना है कहीं इस पे लीफ माइनर तो नहीं लग रहा है, पत्तियों में कोई कीट उट तो नहीं है। डेली हमको खेत में एक बार जाकर पौधों का निरीक्षण करना रहता है। पौधे कहीं से कोई इसमें एफिड वगैरह तो नहीं लगा है, कहीं से कोई पत्ता मोड़ तो नहीं रहा है, ये सब चीज़ें देखना ज़रूरी है तरबूज के खेत में, क्योंकि अटैक होने के बाद संभव नहीं हो पाता है फिर नियंत्रण का। अब दूसरा खेत जो नीचे का खेत, दो खेत लगाए हैं हम, आधे एकड़ से थोड़े ज़्यादा ज़मीन पे तरबूज की खेती किए हैं। तो ये जो खेत है यहाँ पे का जो पौधा देखिए आप, यहाँ का पौधा बहुत ही स्वस्थ है, ऊपर वाले खेत से भी ज़्यादा अच्छा है यहाँ का। ये जो खेत है यह नया खेत है, कहने का मतलब अभी यहाँ पे गड्ढा वगैरह थे तो जेसीबी चलाकर हमने इस ज़मीन को समतल किया और फिर इसमें पहली बार ये खेती हो रहा है। इससे पहले बरसात में मक्का लगाए थे, लेकिन मक्का का बिल्कुल अच्छा उत्पादन नहीं हो पाया, नहीं के बराबर हुआ, मक्का पौधा भी नहीं बन पाया था। क्यों? क्योंकि इस खेत में बिल्कुल भी अभी खाद वगैरह नहीं है। तो ऐसे जो खेत हैं इसमें भी आप तरबूज की खेती कर सकते हैं, एकदम नई ज़मीन पर भी। तो खेत को लेकर कोई दिक्कत नहीं है कि हमको कैसी मिट्टी चाहिए, मिट्टी कैसे भी हो चलेगा, नया मिट्टी से चले, नया मिट्टी में भी आप कर सकते हैं, पुरानी मिट्टी में भी कर सकते हैं। बस हमको गोबर के खाद का विशेष ध्यान रखना होगा। पौधे में अभी वो जो कोड़ाई किए थे उसके बाद में थोड़े थोड़े अभी बेल निकलने स्टार्ट हो गए हैं। बेल निकलना स्टार्ट हो गया करीबन ये बारह फरवरी की बात है। बयालीस तिरालीस दिन का पौधा है जब हम हमारे खेत में <coughs> पौधों में सॉरी हमारे खेत के पौधों में बेल निकल रहा है।
से ये अब इसमें हमको जो है रासायनिक खाद डालना होगा। रासायनिक खाद डालने का समय आ चुका है। बीच बीच में वही है कि आप लोगों को वो वाली दवाइयाँ डालती रहनी होगी, फंगिसाइड और कीड़ों को मारने वाले, उड़ने वाले कीटों को मारने वाली दवाइयाँ जो यहाँ पे आप देख सकते हैं, एडमायर और एक्ट्रा, ये सब चीज़ों को आपको डालना होगा। थाइमेथक्सम जो आता है वो उड़ने वाले कीटों को मारने के लिए और इमिडाक्लोप्राइड एडमायर में भी जो रहता है, इस सबको मारने के लिए आपको ये काम आएगा। इसका बीच बीच में छिड़काव करते रहेंगे जब भी खेतों में आपको कीटों का प्रकोप दिखेगा तब। और कोई दिक्कत हो तो किसान भाई मुझे मैं कमेंट करेंगे, कोई परेशानी हो तो WhatsApp नंबर दिया जाएगा व्हाट नीचे में लिंक पे, वहाँ पे आप अपने खेत का फ़ोटो सेंड कर सकते हैं कि ये दिक्कत है बोल के, तो वहाँ पे भी हम आपको बताएंगे। यहाँ जो खाद की बात कर लेते हैं, खाद में हमको पंद्रह किलो यूरिया, पंद्रह किलो पोटास और तीस किलो डीएपी, ये मात्रा हमको लेना है। और इसमें जो एक ये जो हमारा खाद है ब्रांड जीआर करके, ब्रांड जीआर खाद को हमने इसमें मिलाया हुआ है। इसको मैं आपको दिखाता हूँ। ये ये जो डब्बा आप देख रहे हैं, ठीक है, ये ब्रांड जीआर इसमें लिखा हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पे दिखा है plant biostimulant and soil conditioner. तो इसमें बहुत सारी चीज़ें यहाँ नीचे लिखी हुई है, जो कि ये है stimulating flower, reducing fruit flower dropping and फलों फूलों को झड़ने के लिए ये काम आएगा, रोकेगा। और बहुत सारे इसके बेनिफिट है। ये चार किलो का डब्बा आपको पाँच सौ रुपये में मिलेगा, पाँच सौ रुपये के आसपास, ब्रांड जी आर के नाम से आता है। तो ऐसा इसको आप जो है एक डब्बा को, ये चार किलो का एक डब्बा रहेगा, इसको मिलाना है आपको पंद्रह किलो डीएपी, पंद्रह सॉरी पंद्रह किलो पोटास, पंद्रह किलो यूरिया और तीस किलो डीएपी में इसको मिक्स करना है। ये मिक्स हो गया, उसके बाद मैं पहुंच पाया, तो इसलिए वीडियो बनाने में थोड़ा देर ही हो गया, लेकिन इसको मिक्स करते हुए भी मैं आपको बता दिखा देता। तो इसको एक साथ मिलाने के बाद में को खेत में डालना है। इसका थोड़ा सा मैं आप दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए, थोड़ा ये जो है ब्राउन कलर का रहता है, ब्राउन टाइप से रहता है, भूरा रंग का रहता है। तो इसको <coughs> यह खाद है, इसको मिलाने से जो है पौधे के मिट्टी पौधों में और मिट्टी में दोनों में ही जो है यह कंडीशनिंग का काम करेगा, कंडीशनर है, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। इसके बाद हम अभी चलेंगे इसको लेकर खेतों में डालने के लिए।
तो चलिए चलते हैं। जो तरबूज का खेत है अभी हमारा, ये पैंतालीस दिन का हो चुका है पौधा। पैंतालीसवें दिन में हमको इसमें खाद डाल रहे हैं। यहाँ मेरे बड़े भैया इसमें काम कर रहे हैं। मैं इसको आपको अच्छे से दिखा देता हूँ कैसे करना है। यह चौदह फरवरी का वीडियो है। यहाँ पे <coughs> देख सकते, सॉरी, यहाँ पे देख सकते हैं एक पौधा मर रहा है, ठीक है। ये इस तरह से पौधे कभी-कभी एक आध मरने लगते हैं। इसका दवाई मैं अभी आगे बताऊंगा जिससे कि ये पौधे नहीं मरेंगे। कैसे करना है उसको, कौन सी दवाई डालना है, इसको मैं आगे दिखाऊंगा। फिलहाल अब इस खाद के बारे में बात कर लेते हैं। ये पूरे खेत में एक ही पौधा है जो इस तरह से डैमेज हुआ है, पर एक लक्षण दिख जाए तो हमको उसको खाद दवाई डालनी रहती है। आगे बात करेंगे। अब खाद को जैसे डालना है, ये दोनों तरफ एक एक चम्मच खाद, एक डेढ़ चम्मच करके दोनों तरफ नाली बना के पौधों से थोड़े दूरी में, चार छः इंच, चार इंच के दूरी में डालना होगा हमको। मिट्टी से इसको ढक देना है। इस प्रक्रिया को थोड़ा सा अच्छे से देख लीजिए, इसको तो समझ ही रहे हैं कि देख रहा है कैसे करना है। एक डेढ़ चम्मच खाद आपको लेना है, दोनों तरफ डाल देना है। चार चार पौधे लगे हैं प्रत्येक मांदे में। और हाथ से करने में कभी-कभी हाथ छिलने लगता है तो हम खुरपी का भी सहायता ले सकते हैं आप दोनों तरफ। जैसे कि मैं यहाँ पे खुरपी से लाइन बना दे रहा हूँ और मेरे परिवार के लोग जो हैं इसमें खाद करके उसको ढकते जा रहे हैं। तो इस तरह से जो है दोनों तरफ आप खुरकी खुरपी से नाली करेंगे और बाकी जो घर के लोग होंगे, लेबर होंगे, उनको उसमें खाद डालने के लिए बोल सकते हैं। पौधे की वृद्धि बढ़वार आप देख रहे हैं, बिल्कुल भी कोई कीट प्रकोप नहीं है, कोई बीमारी नहीं है। घास निकालना रहेगा, मैं ये चीज़ को पहले ही बता चुका हूँ। इसका कारण <coughs> जानते हैं कि जो मिट्टी के पोषक तत्व हैं वो पोषक तत्व खरपतवार द्वारा खींच लिए जाते हैं, फिर हमारा पौधा कमज़ोर हो जाता है, बीमार पड़ जाता है। इसलिए हमको खरपतवार को निकालना ही निकालते रहना है, जैसे ही दिख जाए खेतों में उसको आपको निकालते रहना है।
यह चीज़ बहुत ध्यान देने वाली बात है, खरपतवार और खाद दोनों चीज़ों को अच्छे से करना है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो के बाद में तरबूज लगाने के लिए इच्छुक हैं जो किसान, वो बहुत ही आसानी से तरबूज की खेती करेंगे, उनको बहुत अच्छा मुनाफा होगा। और हमारा प्रयास अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा ज़रूरतमंद किसानों को, और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहिएगा। हम आने वाले समय में आपको पूरी डिटेल जानकारी देंगे और हमारे चैनल में पूरा प्रैक्टिकल नॉलेज होता है, जिससे कि किसान को कोई नुकसान नहीं होने वाला। पानी सिंचाई करना है, जैसे खाद हो जाएगा, उस खाद डालने के बाद अगर हो सके तो उसी दिन आप पानी सिंचाई कर दें, नहीं हुआ तो नहीं कर पाएंगे तो दूसरे दिन पानी का सिंचाई आपको कर देना है। देख रहे हैं यहाँ पे हम खाद करने के बाद में पानी आ रही है खेत से, नाली से, नाली में एक बार पानी को आने देना है। और यह पानी बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। कहने का मतलब यह नहीं कि आप पानी को एकदम भर भर के दे दिए हैं, ऐसा नहीं करना है। हल्का पानी डालना है ताकि इसमें जमे नहीं, जितना जल्दी सूख जाए उतना ही अच्छा है। ज़्यादा पानी ही जो है पौधों को नुकसान करता है। ज़रूरत से ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, कम भी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे ये देख रहे हैं आप, ट्यूबवेल का पानी आ रहा है इसमें। अब जो खाद हमने डाला है इसमें वो अभी इससे पिघल जाएंगे और करीबन दो तीन चार दिन में जो है पौधों को असर करना शुरू कर देंगे। तीन, दो तीन दिन में इसका रंग हमको दिखने लगेगा। दूसरा पानी दिखन डालने तक तो पौधे में बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा और इसी के बाद जो है पौधे में अभी फल भी आना स्टार्ट हो जाएगा। वो फल आने का आएगा, उसको मैं अभी दिखाऊंगा आगे वीडियो में। तो पूरा खेत रेडी है हमारा। हर दिन एक बार खेतों में कम से कम एक बार जाके निरीक्षण करना रहेगा कि क्या समस्या कुछ है कि नहीं। पौधे यहाँ पे जो है नाली थोड़ा ज़्यादा चौड़ा हो गया था, इसलिए हम इसको थोड़ा छोटा कर दे रहे हैं ताकि पानी का खपत कम हो। इस तरह का मेंटेनेंस आपको ज़रूरत है तो करिए, नहीं तो ज़रूरी नहीं है। इसके बाद आते हैं दवाई में, जो पौधे मरने का, पौधे में ब्लाइट का प्रकोप ना हो जाए, यानी कि पौधे में झुलसा ना लग जाए, और कई प्रकार की फंगल इन्फेक्शन के लिए पौधों को सुरक्षित करने के लिए जो है हमको इस फंगिसाइड का स्प्रे करना होगा दो ग्राम प्रति लीटर पानी में।
यहाँ हम 40 ग्राम डाल रहे हैं और क्योंकि 20 लीटर वाले स्प्रे टैंक का इस्तेमाल करेंगे तो हम 40 ग्राम ये दवाई हमको, हम डालेंगे अभी। ये मैं आपको दिखा देता हूँ ये कौन सा है। ये अभी थोड़ा सा इसको दिखाता हूँ मैं आपको अभी। ये देखिए, ये पॉलीराम करके ये नाम से आता है। ये बी बी एस एफ का जो है प्रोडक्ट है। ये सिस्टमिक फंगिसाइड है, जर्मन टेक्नोलॉजी इसमें लिखा हुआ है, जर्मन टेक्नोलॉजी का सिस्टमिक फंगिसाइड। बहुत अच्छा इसका रिजल्ट आता है। ये इसमें मेटीराम सेवेंटी परसेंट है इसका फार्मूलेशन, मैं आपको अभी इसके पीछे दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मेटीराम सेवेंटी परसेंट आप किसी अन्य कंपनी का भी ले सकते हैं, कोई कंपलसरी नहीं है कि आप इसी का लें। पॉलीराम सेवेंटी परसेंट डब्ल्यू जी के नाम से आता है, फार्मूला है मेटीराम सेवेंटी परसेंट। तो इसको दो ग्राम प्रति लीटर पानी में आपको डालना है। इसको जो है दवा डब इसमें टंकी में डाल के हम पानी डाल देंगे। और एक दवा इसमें और मिलानी है, ये है, आप देखेंगे सेफिना, सेफिना नाम से आता है यह। एफिडोपायरोपेन पचास प्रतिशत ये जी एल डी सी के नाम से है, इसमें ये कंपोनेंट है इसका एफिडोपायरोपेन। तो यह जो दवाई है insecticide है, यानी कि कीट जो भी लगेंगे पौधे में, सारे कीटों को नष्ट करने के लिए यह इसको डालना है। तीस से चालीस एम एल प्रति टंकी आपको इसको डालना है। तो पौधों को ब्लाइट, थ्रिप्स और जो भी वायरस वगैरह हैं, इन सभी से सुरक्षित करने के लिए आपको यह कॉम्बिनेशन आपको डालना है। जितनी दवाइयाँ हैं मैंने बता दिया है, और आगे आने वाले समय में जो दवाई और आएगी डालेंगे हम उसका नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। खाद, इस वीडियो में हमने खाद डालने के प्रक्रिया के बारे में बात किया और जो दवाइयाँ कौन सी डालनी है इस बारे में बात किया। फिर कितने दिन के अंतराल में क्या-क्या काम करना है, ये सब चीज़ें हमने इस वीडियो में देख लिया है।
दवाइयों को अच्छे से पौधों को भिगोते हुए डालना है पौधों को, ताकि अच्छे से पड़ जाए ये दवाइयाँ। ठीक है किसान भाइयों, तो ये वीडियो जो देख रहे हैं ये पंद्रह फरवरी का है, करीब पौधे बीज बुआई के छियालीस दिनों के बाद। और ये जो अभी फूल आ रहे हैं पौधे में, इसको आप देखेंगे यहाँ पे देखिए फूल आ गए हैं। यह यह वीडियो क्लिप जो है उन्नीस फरवरी का है। तो एक जनवरी को पौधे की हमने बुआई की थी और ये उन्नीस फरवरी है। तो कुल यह हो गया तीस चालीस पचास दिन के, पचास दिन के पौधे में यहाँ पे फल आ रहे हैं। तो अब देखते ही देखते जो है पौधे का जो पूरा बेल है खेतों में भर जाएगा, फल फूल पूरा भर जाएगा। फिर उसके बाद में जो दवाइयों का स्प्रे रहेगा उसका भी मैं टाइम टू टाइम वीडियो बना के फिर उसको एक साथ जोड़ के मैं आप सबके सामने लाऊंगा। तो किसान भाइयों, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल पे सब्सक्राइब कर दीजिए और बाकी किसान भाइयों को इसका लिंक शेयर कर दीजिए या फिर वीडियो शेयर कर सकते हैं। तो सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल को इतना सारा प्यार देने के लिए, हमें सब्सक्राइब करने के लिए। अब हमारी भी एक ज़िम्मेदारी बन गई है कि इतने सारे किसान भाई हमसे जुड़े हैं तो हम उनके लिए कुछ अच्छा करें। तो इसके लिए हम ज़रूर चैनल को लाइक करें ताकि हमारा मोटिवेशन बने रहे। और इसके साथ ही वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। सभी किसान भाइयों को बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।